हाँ देखिए, कानपुर जब बसा था तो ये, ये कानपुर गंगा के किनारे इसीलिए बसाया गया था कि लोग, हमारे पूर्वजों ने सोचा होगा कि बहुत ही सुंदर स्थल गंगा के किनारे इनको प्राप्त होगा। लेकिन दुर्भाग्य था ये नाला कोड़ के रूप में कानपुर में 128 वर्ष पुराना ये नाला, तमाम सरकारें भी रहीं, लेकिन सरकारों ने कहा तो कुछ भी, लेकिन करने की इच्छा शक्ति किसी की हिम्मत नहीं कोई जुटा पाया कि हम इस नाले को टैप करें। हम बधाई दे रहे हैं कानपुर के आम जनता बधाई दे रही है आदरणीय मोदी जी को, आदरणीय योगी जी को बधाई दे रही है इसके लिए सपोर्ट करने के लिए कि ये ऐतिहासिक कानपुर का नाला, सीसामऊ नाला टैप हो गया है, जो गंगा में गंदा पानी जाता था। मुझे याद है उमा भारती जी आई थी, स्टीमर से पूरे गंगा का सर्वेक्षण हुआ था, मांस के लोथड़े इस गंगा में जाते थे। अभी कुंभ भी है, कुंभ से इसका केवल इतना ही रिलेशन नहीं है, लेकिन ये कानपुर के लोग धन्यवाद देना चाह रहे हैं मोदी जी को कि हमारे शासनकाल में, यानी बीजेपी ने पहली बार किसी सरकार ने इतना बड़ा कदम उठा करके और नमामि गंगे के अंतर्गत गंगा को स्वच्छ और निर्मल रखने के लिए, जिस पर पूरे विश्व का ध्यान है, आज इस नाले को टेप करने का काम किया है। हम इस पर कानपुर की जनता हमसे मांग कर रही है कि इस नाले के टैप करने के उपरांत जो थोड़ा सा बहुत भी काम बाकी, अंतिम टेस्टिंग भी पूरी हो जाए, उपलब्धि दिवस कानपुर में मनाया जाएगा। आम जनता केंद्र की सरकार को और प्रदेश सरकार को इस नाले को टैप करने के लिए बधाई देना चाहती है, मोदी जी को बधाई देना चाहती है कि बीजेपी के शासन में पहली बार ये नाला टैप हुआ है, कानपुर का सौभाग्य है।
देखिए, ये जो गंगा नदी में जितने नाले गिरते हैं उसमें जो शीशामऊ नाला था, एक अपने आप में एक ऐसा नाला था जो कि सबसे ज़्यादा जहाँ पे डिस्चार्ज था, 140 एमएलडी का डिस्चार्ज था। इसको दो फेज में बंद किया, 80 एमएलडी और 60 एमएलडी। और अब जब ये टैप हो गया तो निश्चित रूप से जो गंगा नदी में सर्वाधिक प्रदूषित पानी जिस नाले से जा रहा था वो प्रदूषण समाप्त हुआ है। नगर निगम की हम लोगों की एक जो जिम्मेदारी है कि किसी भी माध्यम से गंगा नदी में सॉलिड वेस्ट न जाए, तो हम लोग जैसे ही जब नाला टैप हो गया तो नाले के माध्यम से ही जो जाता था उस पर भी अंकुश लग गया। तो अब जो नदी है उस नदी में कोई भी कूड़ा करकट कचरा सॉलिड वेस्ट नहीं जाएगा, नदी स्वच्छ होगी, निर्मल होगी और जो नमामि गंगे का जो उद्देश्य है वो पूर्ण होगा। तो इससे शहर की स्वच्छता या नदी की स्वच्छता दोनों पे आप देखिए एक बहुत बड़ा आपको एक विजिबल इम्पैक्ट दिखाई देगा और इसके साथ ही साथ लोगों में भी एक जागरूकता आएगी। और हमें लगता है कि एक काफ़ी मुश्किल भरा काम था ये और काफ़ी मेहनत के बाद और एक लंबी कवायद के बाद इस नाले को टैप किया जा सका है। तो हमें लगता है कि इससे स्वच्छता में एक आमूलचूल परिवर्तन आएगा, चाहे वो शहर की स्वच्छता की बात हो, चाहे वो नदी की स्वच्छता की बात हो।
सर आज आप निरीक्षण करने निकले होंगे, किन किन पॉइंटों पर गए देखा नाले के बारे में क्या क्या देखा?
ये हमने ओवरऑल हम लोगों ने पूरी समीक्षा की। कानपुर शहर में 16 नाले हैं जो गंगा नदी में गिरते हैं। उस 16 में अब आज की डेट में 8 नाले टैप हो चुके हैं। बाकी कुछ नाले ऐसे हैं जो बायो रिमीडिएशन के लिए चिन्हित हैं और 2 नाले हैं जो अंडर टैपिंग के प्रोसेस में हैं और वो भी शीघ्र हो जाएंगे। कुंभ नदी, कुंभ मेले के दृष्टिगत, महाकुंभ के दृष्टिगत ये आवश्यक था कि गंगा जी में पानी जो हो निर्मल हो, स्वच्छ हो, साफ हो और उसी की अंतर्गत ये कवायद चलेगी। 15 दिसंबर तक हम लोग इस तरह की व्यवस्था कर ले कि गंगा नदी में जो भी पानी जाए वो ट्रीटेड वाटर जाए, शुद्ध पानी जाए, जिससे कि किसी भी प्रकार की नदी के प्रदूषण की समस्या न हो। तो हम लोग निरंतर इसको वॉच कर रहे हैं और आज भी जो ये शीशामऊ नाले के जितने भी पॉइंट्स हैं आज हमने देखा है और काफ़ी जो हम कहें कि एक सफलता हम लोग मिली है, जो यहाँ की टीम जिन लोगों ने काम किया है, और इसको सस्टेन करने की ज़रूरत है। अभी चार पाँच दिन आने वाला ये क्रूशियल होगा, जिसमें यदि कहीं पर कोई कमी होगी या और भी कहीं कोई पॉइंट आता है तो डिटेक्ट होगा। तो ये तीन चार दिन एक हम लोगों के लिए और सभी के लिए एक ऐसा समय है जो कि जो एक ऑब्जर्वेशन का टाइम है, जिसमें हमें देखना है कि कहीं पर कहीं कोई दिक्कत आ रही है तो उसको हमें दूर करने का प्रयास करना है।
कौन कौन से नाले टेप हुए हैं सर?
ये नाले आप देखिए, अभी टोटल हम आपको लिस्ट आपके साथ शेयर कर लेंगे। मेजर तो शीशामऊ नाला ही है, बाकी कई ड्रेन्स हैं, वो सभी के बारे में हम आपको एक एक नालों की सूची हम दे देंगे।
अच्छा जी, इसका मतलब ये माना जाए कि मुख्यमंत्री जी ने जो वादा किया था कि पंद्रह नवंबर तक हम सब गंगे में गिरने वाले नाले बंद कर देंगे, उस दिशा में कुछ कह सकते हैं कि आशातीत सफलता मिली।
नहीं, बिल्कुल आशातीत सफलता मिल रही है और जो बंद नहीं होंगे उसमें बायो रिमेडिएशन, जैसे जो भी नाले जिसमें कि कम डिस्चार्ज है, जिसमें भी काफ़ी कम डिस्चार्ज है, चाहे one point five M L D हो, टू एम एल डी हो, वो बायो रिमेडिएशन के माध्यम से वो ट्रीट होगा और शुद्ध पानी जाएगा।
सर, शहर की बात तो हो गई, लेकिन गंगा कहते हैं सबसे ज़्यादा जो गंदी होती है टेनरी के नालों से होती है, टेनरी के पानी से होती है, उसके लिए क्या व्यवस्था की जा रही है?
आपने देखा होगा कि टेनरीज पे भी कार्रवाई हुई है और टेनरीज अभी बंद कराए गए हैं जब तक कि टेनरीज के पानी का सीटीपी के माध्यम से जब तक शोधन नहीं होता तब तक टेनरीज के माध्यम से भी पानी गंगा नदी में नहीं जाएगा। और उस पर अभी आपने देखा होगा जिला प्रशासन, नगर निगम, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड सभी के द्वारा संयुक्त रूप से कार्रवाई की गई है और जो सीटीपी का जो रिपेयर और मेंटेनेंस का कार्य है वो कार्य भी शीघ्र पूर्ण होगा और जैसे पूर्ण होगा जब वहाँ पानी ट्रीट होने लगेगा तो शुद्ध पानी होगा, साफ होगा, वही नदी में छोड़ा जाएगा।
सर जैसे देखा जाए तो नाले की बात हो गई, गंगा किनारे बहुत सी छोटी छोटी बस्तियाँ बसी हुई हैं जिनका पानी डायरेक्ट गंगा में जा रहा है, उसके लिए क्या करेंगे?
देखिए, उन सभी पे कार्रवाई चल रही है। जैसे आपने कहा कि गंगा किनारे जो छोटी छोटी बस्तियाँ बसी हुई हैं तो उनका जो पानी है उनके पानी के भी डिस्पोजल की व्यवस्था की जा रही है। लेकिन जो सबसे बड़ी जो समस्या थी, जैसे हमने कहा कि ये जो बड़े नाले थे जो परंपरागत थे और जो कि आप देखें जब से शहर का विकास हुआ होगा तब से इस तरह के नाले थे, तो इन नालों, ये नाले बड़े चैलेंज थे। वो जो छोटे-छोटे काम हैं वो सभी टेकअप होंगे। और जैसा मैंने कहा कि जो छोटे नाले हैं उनको जो मैंने कहा कि उन नालों को टाइप करने के पहले हम लोग उस पानी को शोधन करके नदी में डालने का प्रयास कर रहे हैं, तो उसके लिए भी टेंडर्स वगैरह की कार्रवाई कंप्लीट हो गई है और वो भी अब देखेंगे उसमें भी कार्य चल रहा है और जल्दी ही उसमें भी हम लोग।
আরও খবরের আপডেট পেতে সাবস্ক্রাইব করুন আমাদের ইউটিউব চ্যানেলটি আর বেল আইকনে ক্লিক করুন নোটিফিকেশনস পেতে।